दोस्तों, क्रेडिट स्कोर जिसको हम बोलचाल के भाषा में CIBIL स्कोर भी बोलते हैं, वो कितना इंपॉर्टेंट होता है वो हम सबको पता होता है। जब भी हम कोई लोन या फिर क्रेडिट कार्ड अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले अपना क्रेडिट स्कोर या फिर CIBIL स्कोर ही चेक किया जाता है। और अगर वो आपका कम रहता है, साढ़े सात सौ या फिर सात सौ से कम रहता है, तो उस सिनारियो में आपका लोन या फिर क्रेडिट कार्ड अप्रूव होने में बहुत दिक्कत आ जाता है। लेकिन दोस्तों, ऐसा बहुत बार होता है जहां पे आपका कुछ भी गलती नहीं है, स्टिल आपका CIBIL स्कोर या फिर क्रेडिट स्कोर डाउन कर दिया जाता है। एग्जाम्पल के लिए आपने कोई लोन जो है पेमेंट कर चुके हैं, वो क्लोज दिखाना चाहिए, लेकिन आपको एक्टिव रहता है। या फिर आपने कोई पेमेंट टाइम पे किया है लेकिन क्रेडिट रिपोर्ट में दिख रहा है वो 10 दिन, 20 दिन, 50 दिन, 2 महीना डिले दिख रहा है, जिसके चलते आपका स्कोर डाउन कर दिया जाता है। और उसके बाद भी आप अगर उस चीज़ को हाईलाइट भी करते हो तो वो अपडेट होने में काफ़ी लंबे समय लग जाता है। सो दोस्तों, ऐसा बहुत सारा दिक्कत I hope आपने कभी ना कभी सामना किया ही होगा। लेकिन दोस्तों, RBI ने ये सारी चीज़ के ऊपर एक बहुत बड़ा एक्शन लिया है और हमारे देश में जो चार क्रेडिट ब्यूरो है जिसका नाम है trans union CIBIL, Experian, Equifax और CRIF हाई, ये चारों के चारों के ऊपर लगा दिया है बहुत बड़ा हंटर। डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं, वीडियो को पूरा देखिएगा। मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल में अगर नए हो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। दोस्तों, वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो जरूर जो है लाइक बटन को प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं विस्तार से। दोस्तों, हम सभी को पता है अगर आपका कोई भी क्रेडिट रिपोर्ट में एरर आता है तो उसको ठीक करने के लिए आपको उस क्रेडिट ब्यूरो में रिपोर्ट करना होता है। अब रिपोर्ट का प्रोसेस अलग-अलग होता है, कोई कोई ईमेल के थ्रू रिपोर्ट करने के लिए बोलता है, कोई कोई पोर्टल दे के रखता है और कुछ कुछ सिनारियो में कस्टमर केयर का भी नंबर रहता है। लेकिन दोस्तों, आपने एक चीज़ ज़रूर नोटिस किया होगा, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि एरर अगर होता है उसको ठीक करने का जो प्रोसेस है वो बहुत जटिल होता है। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बताना चाहूँगा, मेरा एक क्रेडिट रिपोर्ट में इशू आया था जो कि सिविल में है। तो सिविल का जो रिपोर्ट प्रोसेस है इतना जटिल है, वो आम इंसान के समझ के बाहर है, बहुत ज़्यादा जो है कॉम्प्लिकेटेड है उसका जो पोर्टल है। और दोस्तों, आपने एक चीज़ और नोटिस किया होगा कि अगर आपका कोई एरर आता है उसको ठीक भी कर देता है तो वो अपडेट होने में काफ़ी ज़्यादा समय लग जाता है। मतलब कभी 2 महीने, कभी 3 महीने, कभी 4 महीना, कभी ऐसा भी देखा गया कि उसको ठीक ही नहीं होता। और उसके चलते अगर आपको कोई इमरजेंसी लोन ज़रूरत पड़ता है तो आपको वो लोन नहीं मिल पाता, क्योंकि बैंक वाले या फिर एनबीएफसी सीधा सीधा बोल देते भाई आपका ये यहाँ पे दिख रहा है कि आपने इस लोन का पेमेंट नहीं किया या फिर ये लोन आपका एक्टिव है, जिसके चलते हम आपका लोन अप्रूव नहीं कर सकते। तो यहाँ पे घुमा फिरा के जो कंज्यूमर होता है उसका ही ज़्यादा बड़ा जो है नुकसान होता है और उसको ही जो है पूरा जो है इसका इम्पैक्ट झेलना पड़ता है। लेकिन जो क्रेडिट ब्यूरो है इसके ऊपर कोई इम्पैक्ट नहीं पड़ता। लेकिन दोस्तों, इस बार RBI ने लिया है ये सारी चीज़ों के ऊपर बहुत बड़ा एक्शन। और जो तो चलो जो क्रेडिट ब्यूरो है इनके ऊपर टोटल एक करोड़ का पेनल्टी लगाया है। अब किसके ऊपर कितना पेनल्टी लगाया मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले ट्रांस यूनियन सिबिल इसके ऊपर पेनल्टी लगाया है 26 लाख का। उसके बाद एक्सपीरियन और साथ ही साथ जो इक्यूफिक्स है इसकी पेनल्टी है चौबीस लाख पचहत्तर हज़ार का ईच, मतलब जो है सी आर I F है जिसके ऊपर पेनल्टी ऐड हुआ है पच्चीस लाख पचहत्तर हज़ार का। तो टोटल कुल मिला के एक करोड़ एक लाख का पेनल्टी RBI ने ऐड किया है चारों क्रेडिट ब्यूरो के ऊपर। यहाँ पे RBI ने साफ साफ क्लियर कर दिया है कि बेसिकली यहाँ पे दो रीज़न के चलते इन लोगों के पास जो है पेनल्टी ऐड किया गया है। पहला रीज़न ये है कि इन लोगों के पास बहुत सारा कंप्लेन जब आता है कि हमारा क्रेडिट जो रिपोर्ट है उसमें एरर है, ये लोग टाइम पे इसको अपडेट ही नहीं करते और साथ ही साथ इन लोग जो है कस्टमर को, जो भी क्लाइंट है उनको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन भी नहीं देता, अपडेट भी नहीं देते कि कैसे क्या ठीक करना है ना करना है। बेसिकली इन लोगों का जो टाइम होता है थर्टी डेज़ का होता है कि तीस दिन के अंदर उसको करेक्शन करके अपडेट करना होता है, लेकिन तीस दिन के अंदर नहीं करते, मतलब वही दिन टैट जो है वो नहीं करता। और दूसरी बात है कस्टमर को भी ये लोग प्रॉपरली सपोर्ट नहीं करता, गाइड भी नहीं करता कि कैसे अपडेट करना है, क्या क्या प्रोसेस फॉलो करना है। तो ये सारे कंप्लेन जो है RBI के पास आया है through customer, through other source, जिसके चलते RBI ने ये सारी चीज़ के ऊपर गौर किया, ऑब्जर्व किया और RBI ने पाया कि हाँ ये सही है, कस्टमर के साथ ये सारे क्रेडिट ब्यूरो इस तरीके से बिहेव कर रहे हैं, जिसके चलते इनके ऊपर पेनल्टी लगाया गया है। सो दोस्तों एज ए मैं वीडियो क्रिएटर नहीं बोल रहा हूँ, एज ए मैं, क्योंकि मेरा भी ऐसे साथ मेरे साथ भी हुआ है, तो एज ए मैं कंज्यूमर बोल रहा हूँ, ये बहुत अच्छा किया, मेरे हिसाब से बहुत अच्छा स्टेप है। और कि आपका क्रेडिट रिपोर्ट में गलत जो है रिपोर्ट किया गया, जिसके चलते आपका स्कोर डाउन कर दिया गया या फिर आपको लोन मिलने में दिक्कत आया सिर्फ इन लोगों की वजह से, तो आप अपना एक्सपीरियंस मुझे ज़रूर शेयर कर सकते हो वीडियो का कमेंट सेक्शन में। और साथ ही साथ आपको ये RBI का स्टेप कैसे लगा ये भी आप अपना राय मुझे ज़रूर बता सकते हो इस वीडियो का कमेंट सेक्शन में। हम मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।